मुझे लगता है कि हमारी फिल्म कल रिलीज हो रही है और आज नरेंदरबाई की इतनी बड़ी जीत हुई है खुश है कि जितने नरेंदर भाई के फैन्स हैं मुझे लगता है कि वो इस देश के सबसे बड़े हीरो हैं और सबसे असली हीरो हैं और उनके सब फैन्स कल हमारे साथ इनकी जीत की जश्टन मनाएंगे थेटर्स में पीम नरेंदर मोधी ये फिल्म देखकर और इस इनसान इस वर्चस्व के पीछे क्या कहानी है वो कल देखेंगे थेटर्स में चालीस देशों में रिलीज हो रही है हमारी फिल्म बहुत खुश हूँ मैं आज हमारी लिए जैसे आपने कहा डबल सेलिबरेशन है बस खुश हूँ और मैं सोच रहा था कि मुझे राहूल गांदी जी को और कॉंग्रिक से सर्थ बड़े नेता जेनों ने हमारी फिल्म को रोकनी कोशिश की मैं चाह रहा था कि पूरी विनमरता के साथ उन सब को मैं इन्वाइट करूँ कि वो आएं कल हमारी फिल्म देखें अब तो हार गए हैं तो थोड़ी चुटी है उनके लिए तो आएं हमारी फिल्म देखें और शायद मोदी जी की एक कहानी देखकर उन्हें भी कोई प्रेरणा मिले उनकी पॉलिटिक्स में भी कोई अच्छा बदलाव आए साकारात्मक सोच आए तो यही मेरे एक निवेदन है उन सबसे की आएं और फिल्म देखें और यहीं से इंटराक्ट किया किस तरगा है मुझे मुझे करें आप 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 आउडियस को तो बहुत अच्छे लगी फिल्म सब लोगों को अच्छे लग रही है बहुत मजा रहा है क्लैविंग कर रहे है काफी एमोशन्स भी है काफी एक्साइटमेंट भी है फिल्म में और ट्रिपल सेंचरी के उपर आगे अब कि बार बीजेपी का भी बहुत मुबारक हो आप सबको और हम भी मुबारक देश को मुबारक क्योंकि देश की तरग्की की देश की जीत है जैसे आपने कहा बहुत जादा विवाद हो चुका है तो अब इस विवाद को भूज जाते हैं आगे बढ़ते हैं क्योंकि कल फिल्म रिलीज हो रही है और मैं चहरा हूँ इस फिल्म का बढ़ इस चहरे की पीछे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने बहुत महनत किये इस फिल्म के लिए और मैं चाहता हूँ कि हम सकारात्मक रहें पॉजिटिव रहें इंजॉय करें इस फिल्म की रिलीज को जितना हमने इंजॉय किया इस फिल्म को बनाने के लिए और ये देश भक्ती के ऊपर एक फिल्म है एक देश भक्त के बारे में हर देश भक्त को पसंद आये ऐसी फिल्म है तो मैं चाहता हूँ की कल से थेatres में जाकर चाहे आप 7 साल के होँ या 70 साल के लोग enjoy करें इस फिल्म को और वो देश भक्ति की भागना जो है वो उमड आया है नहीं मैं इन सब चीजों के बारे में बिल्कुल सोच ही नहीं रहा हूँ मैंने डिसाइड कर लिया है कि मैं बहुत सकारात्मक तरीके से इस फिल्म की रिलीज को एंजॉय करने वाला हूँ हमारी टीम में 22-23 साल के चोड़े-चोड़े बच्चे भी थे जिन्होंने डाड के साथ भी काम किया और गर्मी में चाहे वो कच के मिट्टी में, धूल में, 45 डिगरी की गर्मी में हो या फिर हर्शिल गंगोत्री के पांच फुट बर्फ में माइनस 20 डिगरीज की टेंपरिचर में भी बच्चों ने काम किया तो मैं चाहता हूँ कि उनके साथ में इस सेलिब्रेट करें क्योंकि अनस्ती ये फिल्म टीमवर्क थी और हैट्स ओफ टू आर टीम जिन्होंने इतनी जान डाली इस फिल्म ने उनके लिए धेर सारी शुब कामना है